नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, अदरक खरीद रहे हैं तो आप सावधान हो जाइए, क्योंकि अगर आप इस बात को जानेंगे तो बहुत दुख भी होगा आपको और जानना भी बेहद ज़रूरी है, क्योंकि अगर स्वस्थ रहना है तो अपने खान पान की चीज़ों को जानना बेहद ज़रूरी है। मिलावट के बाज़ार में खाने पीने की कौन सी चीज़ खरी है, यह पहचानना बेहद मुश्किल होता जा रहा है। अब तो सब्जियों एवं फलों के साथ भी छेड़छाड़ की जा रही है, जिससे कि हमारी सेहत पर खुलेआम असर पड़ने लगा है। दरअसल हाल ही में दिल्ली स्थित आज़ादपुर मंडी से एक चौंकाने वाला मामला सामने आया है। यहाँ अदरक की खूबसूरती को बढ़ाने के लिए एसिड इस्तेमाल किया जा रहा था। कई फायदे देने वाली अदरक, जिसका इस्तेमाल वेज या नॉन वेज व्यंजनों का जायका बढ़ाने के लिए एवं चाय के साथ भी किया जाता है, अब यह आपके लिए जानलेवा साबित हो सकती है। जी हाँ, ये सुनकर के कैसा लगता है कि जो चीज़ खाने पीने की हमारे स्वास्थ्य के लिए बेहद फ़ायदेमंद होती है, वो हमारा जान भी ले सकती है। अदरक की खूबसूरती बरकरार रखने के लिए की जा रही इस धांधली का छापा मारकर पर्दाफाश करने के बाद अब पुलिस हर पहलू पर जांच कर रही है। 400 लीटर एसिड, सैकड़ों बोरियां अदरक जब्त की गई हैं। उत्तरी दिल्ली में एसिड से अदरक की धुलाई करने वाले कारोबारियों के यहाँ छापे की कार्रवाई की गई है। एसडीएम मॉडल टाउन ने की गई इस कार्रवाई में इस कारोबार का पर्दाफाश हुआ है, जिसमें सैकड़ों लीटर एसिड और सैकड़ों टन अदरक जब्त की गई है। छह गोदामों में की गई छापे की कार्रवाई में 400 लीटर एसिड और अदरक की सैकड़ों बोरियां जब्त की गईं। एसिड वाले अदरक के सेवन का असर, विशेषज्ञों का कहना है कि अदरक का इस्तेमाल इसलिए ज़्यादा किया जाता है क्योंकि इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, पर एसिड से धुली अदरक सेहत पर गहरा असर डाल सकती है। इसे अगर थोड़ी मात्रा में भी प्रतिदिन लिया गया तो हमारी किडनी में स्टोन की समस्या के अलावा हमारे शरीर की संरचना में भी बदलाव आने का खतरा हो सकता है। लगातार सिर दर्द, उल्टियाँ और बदन दर्द के साथ साथ लॉन्ग टर्म इफ़ेक्ट काफ़ी हानिकारक हैं। ऐसे में अदरक खरीदने से पहले कई बिंदुओं पर इसकी जांच कर लेना बेहद ज़रूरी है, नहीं तो जो चीज़ हमारे फ़ायदे के लिए है वो नुकसान भी हमें दे सकती है। तो इसमें सबसे पहले क्या करें आप कि फ़ायदा देने वाली चीज़ों का ध्यान रखें। लॉस के साथ साथ आपको क्या करना है कि जो आपको बहुत अट्रैक्टिव दिखे, जो बहुत क्लीन दिखे, ज़रूरी नहीं है कि वो अदरक सही हो। सबसे पहले आप खरीद भी लेते हैं अगर तो बहुत अच्छे से उसको धोएं, क्लीन करें, इसके बाद खाने में इस्तेमाल करें, क्योंकि टेस्ट कर लेना बेहद ज़रूरी है कि एसिड से इसकी ग्लो को बढ़ाया गया है या फिर नेचुरली है, क्योंकि आजकल अदरक को ताज़ा रखने के लिए एसिड का इस्तेमाल किया जाने लगा है। तो सावधान रहें, सुरक्षित रहें, अपने खान पान को सही रखें और स्वस्थ रहें दोस्तों, यही हमारी कामना है और इच्छा है। तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।